नमस्कार दोस्तों, तो एक बहुत ही बड़ी और अच्छी खुशखबरी। मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि यदि कभी मैं इस तरीके के आ, सेशंस लूं तो जब तक खबर ऑथेंटिक ना हो, अप्रूव्ड ना हो, मैं स्क्रीन पे आना पसंद नहीं करता। अब आज चूंकि एक खुशखबरी है हम सभी छात्रों के लिए कि आपके लिए एक नया आ, कल देर रात ये आ गया था वेबसाइट पे www.ssc.gov.in पे आप जाके इसे चेक भी कर सकते हैं। हुआ क्या है सर, वैकेंसी कौन सी आई है? वैकेंसी आपके लिए आई है selection post की, ठीक है ना। वैकेंसी आपके लिए कौन सी आई है मेरे भाई? तो वैकेंसी आपकी आई है selection post phase 12 की, ठीक है ना, selection post phase 12 की। इसमें कई प्रकार के पद होते हैं, लेकिन शुरुआत में देखेंगे कि सर फॉर्म भरने की डेट क्या है, योग्यता क्या है और एज वगैरह की क्राइटेरिया क्या है, सिलेबस क्या है। पांच से सात मिनट दीजिएगा। सबसे पहले जानो 26 फरवरी ये आपके है, 26 फरवरी मतलब इसके फॉर्म की स्टार्ट हो गया। 26 फरवरी से आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। लास्ट डेट जो इसकी है वो है 18 मार्च, ठीक है ना। देखो लिखा है ना 18/3/2024। तो पहला कंफ्यूजन दूर कि सर 26 फरवरी से फॉर्म भरा जाएगा, 18 मार्च को ये फॉर्म भर करके एंड होगा। दूसरी बात, हाँ, अब इसमें एक चीज और है मेरे भाई कि आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाह रहे हैं या window of application from correction. अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो जाती है, ठीक है ना, अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो जाती है तो आप करेक्शन मतलब अपने फॉर्म में सुधार भी कर सकते हैं। सुधार करने के लिए आपके पास 22 से 22 मार्च से लेकर के आपके 24 मार्च तक का डेट होगा। 22 से 24 मार्च तक अगर आपके फॉर्म में गलती हुई तो आप जाके सुधार भी सकते हैं। इतनी बात क्लियर हुई कि फॉर्म का डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है और ये। अच्छा, अगर आपको किसी चीज में फॉर्म भरने में डिफिकल्टी आ रही है, कोई बात नहीं, हेल्पलाइन नंबर भी दिया है। सर ये जो selection post आया है फिर आपके फेज 12 का, इसके बारे में आप कुछ जरूरी जरूरी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं, ठीक है ना, कि सर एज क्राइटेरिया वगैरह बता दीजिए, क्या इस और रिजर्वेशन वगैरह, रिजर्वेशन तो एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स आपको मिलता रहेगा, ठीक है ना। अगर आपको चाहिए कि सर डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ना है तो इसी में एक लिंक लगी हुई है, आप गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके डिटेल नोटिफिकेशन, लेकिन उतना तो मैं आपको बता ही दूंगा कि जितना आपके एग्जाम के लिए आपको जरूरी होगा। योग्यता, भारत के नागरिक, नेपाल के, भूटान के, ये लोग इसको भर सकते हैं, ठीक है ना। सबसे जरूरी है एज लिमिट, आयु।
एज लिमिट, तो पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी एज के हो, 18 से ज्यादा और करीब करीब 37 वर्ष तक, तो आप कोई ना कोई फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। मैं क्या बोल रहा हूं कि आप 18 साल से लेकर 37 तक के बीच में हैं तो इसमें कई पोस्ट हैं और हर पोस्ट की अलग-अलग योग्यता है, अलग-अलग योग्यता है। जरा देखिएगा अलग। अब उस बात को जरा समझना कैसे सर, जैसे देखो for the post of which age limit is 18 से 25, यहां पे देखो कई क्राइटेरिया, 18 से 25, 18 से 27, 18 से 28, 18 से 30। इसका मतलब है सर कई 18 से 35, 18 से 37, 18 से 42, सबके लिए मेरे भाई 20 से 25, कुछ तो ऐसे जिनमें 18 वर्ष नहीं 20 साल के मिनिमम, 25 के मैक्सिमम, कुछ ऐसे जिनमें मिनिमम 21 मैक्सिमम 25, 21 27। इसका मतलब ऐसे इसमें अलग-अलग तरीके के 12 पोस्ट हैं लल्ला, जिनके लिए सबके लिए अलग-अलग एज क्राइटेरिया है। तो इसका मतलब तो तय है कि आप किसी एक एज क्राइटेरिया 42 साल से ज्यादा के तो नहीं हो ना, किसी एक में तो आप फिट बैठोगे ही बैठोगे। ये selection post phase 12। अच्छा सर, अगर हम लोग मान लीजिए एज वाला तो आपकी बात समझ में आ गई सर कि बहुत सारे एज हैं और उनमें हम लोग बैठ जाएंगे। अच्छा, वो S C, S T, O B C, P W, B D सभी को आ, मतलब छूट भी है, उसके अलावा इतनी एज देने के बाद भी छूट है। खैर ये तो बड़ा अच्छा है। उसके बाद अगर हम लोग देखा जाए तो एक आपके मन में आ सकता है सर सिलेबस को लेकर के, वो सिलेबस वगैरह पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। तो सिलेबस पे भी मैं इसीलिए जरूरी जरूरी कि एज क्राइटेरिया, सिलेबस, यही सारी चीजें मैं आपको एक बार दिखा देना चाह रहा हूं। मैं इसलिए एक एक पॉइंट देखते हुए चल रहा हूं कि भैया कोई पॉइंट छूटना नहीं चाहिए, ठीक है ना, कोई पॉइंट छूटना नहीं चाहिए आपके लिए। तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग है, ये बात हमेशा ध्यान रखना। How to apply, apply कैसे करें सर इस फॉर्म को, तो याद रखिएगा 18 तारीख लास्ट डेट है। S S C dot G O V dot in पे आप जा करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। अप्लाई करने के बाद आपकी एक चीज आपको और बताएं कि एप्लीकेशन फी, ये एक बड़ा मुद्दा आपके लिए रहता है, 100 रुपया, 100 रुपया, ये याद रखिएगा। अच्छा, सबसे मजेदार क्या है इसमें जो मैं आपको बताना चाहूंगा, ये देखो सबसे मजेदार ये वाला पॉइंट हमें लग रहा है, वुमेन कैंडिडेट, मतलब आपके महिला, यहां पे लिख देता हूं, बड़ा बड़ा समझ में आना चाहिए, बिलोंग टू एससी, ये आपके SC candidate, ST candidate, PWBD candidate, ex serviceman candidate exempted for fee. भैया कुल मिला जुला के लड़कियों के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए फीस कितना है? 0 रुपया। फॉर्म भर देना, सभी गर्ल्स अपना एज क्राइटेरिया देख के लल्ला फॉर्म भर देना। 2024 नौकरी का वर्ष है, लोकसभा चुनाव के है तो नौकरी का वर्ष है, तो लड़कियों तुम्हारे लिए जीरो रुपया, एसटी कैंडिडेट जीरो रुपया, एससी कैंडिडेट जीरो रुपया, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जीरो। हाँ, जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपए का फॉर्म है, कोई बहुत महंगा फॉर्म नहीं है, आप आराम से भर सकते हैं। अच्छा सर, तो एज क्राइटेरिया अलग अलग हो गई सर, कोई भी इस फॉर्म को भर सकता है। उसके अलावा ये सारी चीजें, और इसमें आपके पूरे भारत में एग्जामिनेशन सेंटर है। जैसे एक बार के लिए मान लें सेंट्रल रीजन बिहार और उत्तर प्रदेश, अब उसमें भागलपुर, मुजफ्फरपुर, पटना, आगरा, बरेली, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, प्रयागराज, पूरे भारत में, पूरे भारत में इसका सेंटर है। आप चाहें तो पोर्ट ब्लेयर, बालासोर, उड़ीसा, कटक, देहरादून, कोलकाता, कल्याणी, ये मतलब पूरे भारत में सेंटर है। ये बात याद रखिएगा, पूरे भारत में एग्जाम सेंटर अवेलेबल है। मतलब ये आपको नहीं करना है कि आप उड़ीसा के हैं तो सर आपको कर्नाटक जाना होगा, ये बात सेंटर है, पूरे भारत में एग्जाम सेंटर है selection post के। ये भी बात एकदम क्लियर हो गई होगी कि यस सर पूरे भारत में इसका एग्जाम देख लो ना, ईटानगर, इंफाल, ये वो, मध्य प्रदेश में आपके सतना, सागर, जबलपुर, इंदौर, छत्तीसगढ़ में बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, भिलाई, भोपाल, क्या चाहिए भैया, ठीक है ना भाई। ये फॉर्म जरूर तुम लोग भरना, ये बात याद रखना। उसके अलावा बताएं, ये तो फॉर्म भर लिए सर, कै नंबर का क्या आएगा, आइए जरा एक बार निगाह घुमाइए अपनी। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, मैं selection post phase 12 2024 की उस वैकेंसी की बात कर रहा हूं जो आज आई है, मतलब आज 26 तारीख, आज 27 है, फॉर्म भरना शुरू है। सर जनरल रीजनिंग के 25 क्वेश्चन आएंगे 50 मार्क्स के, जीएस जीके के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, इंग्लिश, वही एसएससी वाला पैटर्न। हाँ, अब सबसे there will be negative marking 0.50 for each wrong answer. अब एग्जाम एनालिसिस के समय या एग्जाम के समय ये मत खोजने लगना कि निगेटिव मार्किंग, निगेटिव मार्किंग इसमें है। आपके 100 प्रश्न आएंगे और उनका नंबर रहेगा 200, 200 नंबर रहेगा मेरे लल्ला, और 100 प्रश्न रहेंगे मेरे भाई। हर प्रश्न 2 नंबर का रहेगा, 0.50 मतलब कि 1/4 है आपकी निगेटिव मार्किंग। भाई 2 नंबर में 0.50, हर क्वेश्चन 2 नंबर का है, हर क्वेश्चन दो, 25 क्वेश्चन 50 नंबर, तो 1/4 हो गया, ठीक है ना।
60 मिनट आपके पास रहेगा, 60 मिनट में आपको ये 100 क्वेश्चन करने रहेंगे। लेकिन जो फिजिकली डिस्क्राइब्ड हैं कि भैया ये दिव्यांग लोग हैं, उनके लिए 80 मिनट, तो ठीक है, वो तो हम लोग जान रहे हैं। 60 मिनट, 100 क्वेश्चन, 200 नंबर, और सभी लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। वैकेंसी अलग अलग आई हुई है, तो ये सारी चीजें, ठीक है ना, वो आपके लिए है। अब मैं उम्मीद करता हूं कि सारी जरूरी चीजें तो हमने आपको बताई दी। अब देखो यहां पे जनरल अवेयरनेस का सिलेबस भी देख लो, रीजनिंग का सिलेबस वही जो एसएससी का हमेशा से रहा है वही आपका है कि सर स्पोर्ट्स पूछेगा, history, culture, geography, economy, Bharat के पड़ोसी देश, पॉलिटी, यही तो हर सिलेबस तो यही है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड का। तो कुल मिला जुला के मेरे भैया इंग्लिश लैंग्वेज और आपकी ये सारी चीजें हैं, ठीक है ना। बारहवीं स्तर तक का अगर आपका ये सब तैयार है, ये तो मैं आपको दिखा रहा हूं कि क्या क्या सिलेबस पूछेगा। अब जैसे इंग्लिश लैंग्वेज है, स्पॉटिंग द एरर, ये वो दन फन सब इसमें दिया हुआ है, तो वो आपको देखना होगा, ठीक है ना। अब यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि भैया ये जो आपका फॉर्म आया है एक बार फिर से देख लीजिए, नहीं आप कहेंगे गुरुजी क्या हो गया, तो हम कहेंगे बेटा जी कुछ नहीं हुआ, आप कंफ्यूज मत होइए, ये आपके लिए नया फॉर्म आया है, फिर से एक बार देख लीजिए। और बहुत अच्छी वैकेंसी है selection post की, बहुत सारी एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है इसलिए मैं अभी बोल नहीं पा रहा हूं कि एग्जैक्ट कितनी। तो ये आपका नया आ गया है selection post का वैकेंसी, ठीक है, selection post की वैकेंसी। इसके लिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करता हूं जो आपको शायद बहुत ध्यान से सुनना और समझना। अरे यार तुम पास हो selection post ना जनरली, तो मतलब अपना टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन ये सब किए, ट्वेल्थ पास हो, selection post भर दो, ठीक है ना, selection post phase 12। ये तो मैंने सारी डेट। अब जब तुम फॉर्म भरने जाओगे बारहवीं पास हो ना, बस काम खत्म, भरो सब अपना आराम से भरो, पढ़ भी लोगे फॉर्म बारहवीं पास हो तो, दसवीं पास व्यक्ति फॉर्म आराम से भर, भर पढ़ सकता है, भरने की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, पढ़ सकता है। कोई भी कंफ्यूजन हो तो हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा आपको एक चीज और बता दें कि इसके ऊपर आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे सारी चीजें क्लियर करने के बाद इसको एक बार तुम लोग जा करके देखना और पढ़ना जरूर। मेरा उम्मीद है कि तुम लोग को मजा आएगा और बहुत सारी वैकेंसीज हैं। और इस बीच में इसके लिए आपके यहाँ पे आप आएंगे एक बार, यहाँ गूगल पे अगर आप एक बार आ जाएंगे, ठीक है ना, गूगल के ऊपर अगर एक बार आप आ जाएंगे तो मैं एक और आपकी जानकारी, अड्डा स्टोर पे चले जाना, यहां ऑल कोर्सेज में जाना, ऑल कोर्सेज में अगर आपको लगे तो ये करना, नहीं तो मत करना लल्ला। एसएससी में जाना, SSC selection post, SSC selection post का चूंकि आज ये वैकेंसी आई है और मैं लिख के दे सकता हूं, जब आज पूरे दिन की ऑफिस की प्रक्रिया हो जाएगी, SSC selection post phase 12 का बैच या महापैक महंगा हो जाएगा। आज जो ये सत्रह सौ उनसठ में पड़ रहा है, तुम पांच दिन सोचने के बाद ये बैच लोगे, final selection batch, final selection batch ये 29 फरवरी को बैच स्टार्ट हो रहा है, याद रखना। इस बैच में आपको नहीं पड़ेगा सत्रह सौ रुपए का, आप कूपन कोड उपयोग करिएगा वाई वन एट टू, ये कंपनी का कूपन कोड है और इसको लगा करके जितने लोग इसको as soon as possible register कर लेंगे, इस पे आपको करीब करीब अस्सी परसेंट ऑफ है, ठीक है ना, अस्सी परसेंट ऑफ रहेगा आज, अस्सी परसेंट ऑफ। ये बात याद रखना, अस्सी क्या इक्यासी परसेंट तक भी पहुंच सकता है, लगभग आपके अस्सी से इक्यासी परसेंट ये कूपन कोड लगाने के बाद अस्सी से इक्यासी परसेंट तक आज ऑफ है। लीप ईयर सेल चल रहा है और बहुत सही समय पे मैं इसको आपको बता रहा हूं। इस आपके सिलेक्शन, फाइनल सिलेक्शन उनतीस तारीख से सुबह दस बजे से इसकी पेड बैच शुरू हो जाएगी। मैं बता सकता हूं इसमें बहुत सारे पोस्ट होते हैं, selection post में छत्तीस प्रकार के पोस्ट होते हैं, फॉर्म जरूर भर देना। और इस बैच की डबल वैलिडिटी है। selection post का एग्जाम मई माह में होगा, मई में एग्जाम होगा, ठीक है ना, एग्जाम होगा, यह भी कैलेंडर में दिया हुआ है, मई में एग्जाम होगा। आपके पास पूरा मार्च, पूरा अप्रैल और मई का आधा है, अढ़ाई से तीन महीना अगर आज से देखा जाए, अढ़ाई से तीन महीना है लल्ला, जुड़ जाना। बहुत सारी अच्छी अच्छी पोस्ट इसके अंतर्गत हजारों की संख्या में मौजूद हैं और बहुत अच्छा selection post का काम रहता है। मैं बताऊं कितने ही सीजीएल क्वालिफाइड स्टूडेंट ने कहा है कि पहले मैंने selection post में ज्वाइनिंग ले करके फिर सीजीएल की तरफ गया। तो मेरी बात मान लेना, वाई वन कूपन कोड लगाने में कोई गलती मत करना, अगर गलती कर दोगे लल्ला तो गड़बड़ होगा। सौ रुपए का फॉर्म आया है, जरूर सिलेक्शन, लड़कियों तुम्हारे लिए फॉर्म फ्री है भाई, ठीक है ना, तो बिल्कुल सभी लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी राज्य में इसका सेंटर है। तो थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत। कूपन कोड वाई वन एट टू, आज नहीं दस दिन बाद भी बैच लो, कूपन कोड वाई वन एट टू। जय हिंद जय भारत। अभी मैं रेलवे की क्लास स्टार्ट करने जा रहा हूं, तो प्लीज आप सभी लोग रेलवे की क्लास में तुरंत स्टार्ट करने जा रहा हूं, तो आइएगा, मूव करिएगा। जय हिंद जय भारत।